So hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम बात करेंगे जीन एंड जीनोम एक्सप्रेशन पे, DNA as a genetic material, खासकर यही टॉपिक के एक्सपेरिमेंट के बारे में, ठीक है। इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन और एक्सपेरिमेंट है तीन हम पढ़ेंगे उसके बारे में। Griffith का एक्सपेरिमेंट ट्रांसफॉर्मेशन का, ठीक है, Avery macleod and McCarty का एंड Hershey एंड चेज का, ठीक है। और रेफरेंस इसका Corpus cell and molecular biology और एक और यूनिवर्सिटी का रिसर्च पेपर वहाँ से लिया गया है, ठीक है। सो चलो पहले मैं आपको नोट्स दिखा देता हूँ तीनों एक्सपेरिमेंट के, आ, फिर हम थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो ये है Griffith का एक्सपेरिमेंट, आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ठीक है, फिर हम एक्सप्लेन करेंगे। ठीक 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 है। तो ये थोड़ा सा हाई लेवल का का है थोड़ा सा, तो इसलिए थोड़ा ज़्यादा ही लिख दिया मैंने, ठीक है। ये डायग्राम है Griffith के ही एक्सपेरिमेंट का, बना लो, बना लेना, ठीक है। और ये है Avery macleod and McCarty, Griffith के ही एक्सपेरिमेंट से ही कुछ कंक्लूजन निकाल के आया है ये, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, ठीक है, ये खींच लीजिए। नेक्स्ट पेज का ये इसका डायग्राम का फोटो खींच लीजिए, ठीक है। और ये है Hershey एंड चेज का एक्सपेरिमेंट, नेक्स्ट फोटो खींच लीजिए, ठीक है। ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है और एक्सप्लेन करूँगा, कहीं जाएगा नहीं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। थोड़ा सा सुन लेना, अगर कोई गलती है तो बता देना, ठीक है। ये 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 थोड़ा आ रहा आ नहीं रहा है, थोड़ा इतना लेना यार, ठीक है, ठीक है, एडजस्ट कर लोगे, अब खींच लो, ठीक है। तो तो Griffith के एक्सपेरिमेंट से शुरू करते हैं। Griffith ने क्या किया, न्यूमोकोकस एक बैक्टीरिया लिया जिसके दो टाइप थे, जिसके दो स्ट्रेन थे, R strain और S strain, और दोनों के दो दो तीन तीन टाइप थे, ठीक है, type first, second and third, ठीक है। और S strain वो था जिसके ऊपर कैप्सूल के प्रोटीन की कवरिंग थी, और R strain जिसमें कैप्सूल की कवरिंग नहीं थी। तो कैप्सूल की कवरिंग से होता क्या था कि अगर वो मान लो न्यूमोनिया कॉज करता है और मान लो डेथ कर देता है, ठीक है, तो अगर S strain वाला जिसमें कैप्सूल है वो अगर मान लो माउस के अंदर इंजेक्ट कराए तो वो कैप्सूल, जैसे कि हर ऑर्गेनिज्म में एंटीबॉडी या फिर आ, किसी वायरस को आ, बाहर से आए हुए वायरस को मारने की क्षमता होती है, ठीक है, तो उसके प्रति, उस एंटीबॉडी के प्रति ठीक है, जैसे हमारे अंदर भी न्यूमोनिया, न्यूमोनिया का मान लो कोई वायरस आ गया तो हमारे अंदर एंटीबॉडी है तो वो उसको मारेगा ना, तो उसी फाइट के अगेंस्ट बचने के वो काम आता है कैप्सूल। ठीक है, वो एंटीबॉडी उस पर काम नहीं करेगी तो वो एंटीबॉडी अगले वाले जो ऑर्गेनिज्म है जैसे कि माउस, उसकी एंटीबॉडी काम नहीं करेगी किस पे, एस स्ट्रेन पे, वायरस पे, तो वो काम नहीं करेगी तो वो अपना प्रभाव दिखा देगा। ठीक है, न्यूमोकोकस उसमें न्यूमोनिया काउज कर देगा और उसकी डेथ हो जाएगी। ठीक है, इसलिए ये S strain बहुत ही डेंजरस है। ठीक है, R strain पे एंटीबॉडी अगले वाले ऑर्गेनिज्म जैसे कि माउस है उसका, उसकी जो एंटीबॉडी उस पर काम कर जाएगी, उसको उस वायरस को मार देगी। ठीक है, ये S strain है, ये मरेगा नहीं। ठीक है, तो इसी बेस के ऊपर ये एक्सपेरिमेंट है। जैसे कि Griffith ने क्या किया कि जो S strain है टाइप फर्स्ट का S strain लिया उस, उन्होंने, ठीक है, वो इंजेक्ट कराया माउस में। इंजेक्ट करा, कराने के बाद थोड़ी देर बाद माउस की मृत्यु हो जाती है, डाई हो जाती है, न्यूमो-, न्यूमोनिया काउज होगा इसको, फिर मर जाएगा। फिर क्या किया, R strain type second को इंजेक्ट कराया तो माउस की एंटीबॉडी इस पर काम कर गई, वो माउस सर्वाइव करने लग गया। ठीक है, फिर जो S strain नहीं था उसी को हीट करके किल्ड कर दिया, heat killed S strain type first ही, उसको हीट किल्ड करके इसको इंजेक्ट कराया माउस पे, तो माउस को कुछ नहीं हुआ, माउस सर्वाइव करने लग गया। ठीक है, इससे क्या हुआ, इसका जो एस जो कैप्सूल था वो ख़त्म हो गया, ठीक है, डिस्ट्रॉय हो गया। अब, अब फिर उसने एक्सपेरिमेंट किया, हीट किल्ड, अ, लिया, ठीक है, टाइप फर्स्ट और साथ में आर टाइप सेकंड को मिक्स करके इंजेक्ट कराया, फिर भी मा-, अ, फिर देखा तो रिजल्ट शॉकिंग था, माउस मर गया। ठीक है, तो ऐसा कैसे हुआ? ऐसा ऐसे हुआ कि जो कैप्सूल हीट किल्ड करने से कैप्सूल तो डिस्ट्रॉय हो गई, लेकिन उसका जेनेटिक मटेरियल डिस्ट्रॉय नहीं हुआ था। ठीक है, वो जेनेटिक मटेरियल R strain में चला जाएगा, ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा। R strain में जाके वो अपना एक्सप्रेशन दिखाए दिखाएगा और कैप्सूल की प्रोटीन का कवच बना लेगा और वो R strain S strain में कन्वर्ट हो जाएगा, ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा इसका। ठीक है, इसलिए इसको ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। ठीक है, तो यही था Griffith का एक्सपेरिमेंट। फिर Avery and, uh, macleod and McCarty ने क्या किया, इसका भी आपको नोट्स दिखाई दिया है, वो आप पढ़ लेना और मैं इसका डायग्राम दिखा के आपको इजीली एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, तो इसने क्या किया कि जैसे वो उस, उस टाइम पता नहीं था कि DNA ही जेनेटिक मटेरियल है, प्रोटीन भी हो सकता है, लिपिड भी हो सकता है, आरएनए भी हो सकता है, पॉलीसेकेराइड भी हो सकता है, उनके माइंड में ऐसा ही था। इसी, आ, बात को कंक्लूड निकालने की कि DNA ही जेनेटिक मटेरियल है, तो उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया Avery macleod and McCarty ने कि अलग-अलग सैंपल लिए। एक सैंपल में उन्होंने पॉलीसेकेराइड डिस्ट्रॉय करके और सारे सब उसमें जिंदा थे, ठीक है, जैसे कि प्रोटीन सही था उसका, जेनेटिक मटेरियल DNA सही था और सारे सब कुछ सही थे, ठीक है, लिपिड सही था, आरएनए सही था, ठीक है। पॉलीसेकेराइड को ओनली डिस्ट्रॉय करके माउस में इंजेक्ट कराया। फिर आ, अब आज स्ट्रेन की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। फिर लिपिड को उस, उसने डिस्ट्रॉय करके, ओनली लिपिड को डिस्ट्रॉय करके इंजेक्ट कराया, प्रोटीन को डिस्ट्रॉय करके इंजेक्ट कराया, आरएनए को डिस्ट्रॉय करके इंजेक्ट कराया, फिर DNA को डिस्ट्रॉय करके इंजेक्ट कराया। तो अब जो result निकला वो देखो, polysaccharide को डिस्ट्रॉय किया लेकिन जेनेटिक मटेरियल वो तो जिंदा था, ठीक है, वो तो जिंदा था, तो वो इसमें न्यूमोनो, न्यूमोनिया काउज करके उसको मार देगा, ठीक है। आ, ठीक है, आर, R strain भी है मान लो उसमें, तो उसमें ये ट्रांसफॉर्म होके, ठीक है, उसको जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफॉर्म होके उसमें न्यूमोनिया काउज कर देगा। लिपिड अगर डिस्ट्रॉय कर दिया तो फिर भी जेनेटिक मटेरियल तो है ही, ठीक है, तो वो फिर से न्यूमोनिया काउज करके डेथ कर देगा। प्रोटीन अगर डिस्ट्रॉय कर दिया कोई बात नहीं, जेनेटिक मटेरियल अभी भी है हमारे पास, जेनेटिक मटेरियल ही मेन है, तो वो कैप्सूल बनाएगा और माउस में न्यूमोनिया काउज कर देगा और डेथ कर देगा। आरएनए डिस्ट्रॉय कर दिया कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास जेनेटिक मटेरियल DNA अभी भी है, वो अपना इफेक्ट दर्शाएगा, एक्सप्रेशन दर्शाएगा, दिखाएगा और इसकी डेथ हो जाएगी। लेकिन जब DNA को डिस्ट्रॉय करके फिर माउस में इंजेक्ट कराया तो माउस मरा नहीं, क्योंकि DNA ही डिस्ट्रॉय हमने कर दिया है, तो वो R strain S strain में कन्वर्ट नहीं होगा, ठीक है, तो वो स्ट्रेन कन्वर्ट नहीं होगा तो आ, इसकी एंटीबॉडी R strain को मार देगी और ये जिंदा रह जाएगा, ठीक है। तो ये एक्सपेरिमेंट बेसिकली इसीलिए किया गया क्योंकि उस समय साइंटिस्ट के दिमाग में ये था कि प्रोटीन भी हो सकता है, और इसके बाद में भी थोड़ा-थोड़ा माइंड में यही था साइंटिस्ट के कि प्रोटीन भी अभी भी हो सकता है जेनेटिक मटेरियल, तो इसलिए उनकी पूरी सोच ही <laughs> ख़त्म करने के लिए Hershey चेज ने एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है। तो इसका भी मैं आपको डायग्राम दिखा के ही ब्रीफली एक्सप्लेन कर दूंगा, तो ये नोट्स देख के पढ़ लेना आप, पहले दिखा चुका हूँ मैं, ठीक है। इस इन्होंने क्या किया, टी टू बैक्टीरियोफेज लिया, ध्यान से सुनना, जो कि ओनली ई कोलाई को इन्फेक्ट करता था, ठीक है। तो टी टू बैक्टीरियोफाज जो कि बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता था, एक प्रकार का वायरस, उसमें ओनली टू पार्ट थे, एक तो प्रोटीन की कवरिंग और, और एक जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। तो आप सभी को पता होगा कि फॉस्फोरस ओनली DNA में पाया जाता है, प्रोटीन में नहीं पाया जाता। अगर प्रोटीन और DNA की दो की बात करें तो फॉस्फोरस DNA में पाया जाता है लेकिन प्रोटीन में नहीं पाया जाता है, और सल्फर प्रोटीन में पाया जाता है लेकिन DNA में नहीं पाया जाता है। उसी बेस के ऊपर ये एक्सपेरिमेंट किया गया। उन्होंने एक स्लाइड, मान लो एक स्लाइड ली, एक सैंपल लिया, उसको ग्रो कराया, सल्फर 35 रेडियो लेबल आइसोटोप मीडियम में ग्रो कराया, और एक सैंपल को कराया फॉस्फोरस रेडियो लेबल आइसोटोप मीडियम में, ठीक है। तो पहले वाला सैंपल में पूरा इस, इसका जो बहुत सारी कॉलोनी बनेगी तो उसमें सारी उसका प्रोटीन पार्ट रेडियो लेबल्ड हो जाएगा, इसमें इसका DNA मटेरियल है वो रेडियो लेबल्ड हो जाएगा। तो अब दोनों को अलग-अलग व्यक्ति ई कोलाई में कॉन्जुगेट कराया, इन्फेक्शन करवाया, ठीक है। तो ये इन्फेक्शन करेगी DNA, इसकी पहले सैंपल की बात कर लेते हैं हम, ठीक है, ठीक है। तो ये अपना जेनेटिक मटेरियल छोड़ जाएगा, ठीक है। अब इसका यहाँ पे ब्लेंडिंग होगी, blending in the sense blender machine आपकी देखी हुई होगी सभी के घरों में, या फिर कुछ कुछ के घरों में, मेरे घर में नहीं है। तो वो छा हमारे यहाँ पे बोलते हैं छा बिलोने वाली मशीन, ठीक है। तो घर में ही इन्होंने Hershey चेज में घर वाली जो मशीन है ब्लेंडर मशीन, उसमें ही ये एक्सपेरिमेंट किया था, तो इसको Blander एक्सपेरिमेंट भी कहते हैं, ठीक है। तो इसको आ, बहुत सारी कॉलोनी थी, ऐसा तो है नहीं ओनली एक ही कॉलोनी थी, तो वो इंजेक्ट करवा के इसको ब्लेंडिंग करवाया, फिर सेंट्रीफ्यूगेशन आपको पता ही होगा, सेंट्रीफ्यूगेशन कराया तो क्या होगा, ये प्रो जो छोड़ के अपना जेनेटिक पार्ट चला गया है, कॉन्जुगेट करके चला गया है ट्रांसफॉर्म, तो ये प्रोटीन पार्ट अलग हो जाएंगे, ठीक है, ये अलग हो जाएंगे, ठीक है, ठीक है। तो अलग होने के कारण फिर उसमें देखा जाएगा तो जो इसमें जेनेटिक मटेरियल वाले में तो जो सुपरनेंट होगा, हल्का पार्टिकल ऊपर सेंट्रीफ्यूगेशन के बाद में जो और जो निक्षेप होगा वो ये पार्ट होगा, ठीक है। तो निक्षेप में हमारा जो है मेन उद्देश्य हमें निक्षेप वाले को देखेंगे, उसमें रेडियो लेबल्ड वाला हमें पार्ट नहीं दिखाई देगा, मतलब प्रोटीन वाला पार्ट तो हमारे पास आया ही नहीं है, ठीक है। तो अगर दूसरे वाले एक्सपेरिमेंट में हमें देख देखें जिसमें कि हमारा DNA रेडियो लेबल है, ठीक है, फास्फोरस थर्टी टू से, वो एस थर्टी फाइव से, ये फास्फोरस थर्टी टू से इंजेक्ट होगा, ब्लेंडिंग कराएंगे, सेंट्रीफ्यूगेशन कराएंगे, ये अलग हो जाएगा प्रोटीन पार्ट। और इस बार इसमें रेडियो लेबल्ड है पी थर्टी टू सारा का सारा, ठीक है। तो ये जो अवक्षेप निक्षेप क्या बोलते हैं, अवक्षेप बोलते हैं शायद, नीचे वाला पार्ट सुपरनेंट मतलब सेंट्रीफ्यूगेशन बाद में हल्का पार्टिकल जो ऊपर आ जाएगा वो ये अलग हो जाएगा प्रोटीन पार्ट, और जो अवक्षेप बचेगा हमारा मेन उद्देश्य यही होगा। उसमें हम देखें तो इस बार हमें radio labelled radio labelled DNA हमें प्राप्त होगा। तो इससे आप सभी समझ गए होंगे कि DNA ही जेनेटिक मटेरियल है, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन का काम DNA ही कर रहा है, ठीक है। तो इसके बाद में किसी के मन में भी ये शंका नहीं हुई कि प्रोटीन भी हो सकता है क्या, <laughs> ठीक है। तो ये लास्ट एक्सपेरिमेंट था, ठीक है। तो दोस्तों स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, ठीक है, बाय।